Hi this is Ram Pravesh और आज मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही छोटी accessories जो XUV700 अगर आप यूज़ करते हैं तो आपने एक इशू फेस किया होगा तो उसका एक छोटा सा सोल्यूशन है। सो प्लीज़ कम। तो गाइज़ आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। इस तरह के काफ़ी सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के अलर्ट आपको आते रहेंगे, राइट। सो अगर आप XUV700 ओन करते हैं तो आपने एक इशू ज़रूर फेस किया होगा। वो इशू ये है, अपना जो बूट है, बूट स्पेस काफ़ी कम है वैसे, लेकिन उस उसमें भी अगर कुछ सामान रखें और you know आपकी पार्किंग डार्क है तो वैसे स्थिति में सामान निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, मोबाइल में फ्लैश लाइट ऑन करके और उसके बाद सामान निकालते हैं, राइट। तो उसका एक सोल्यूशन मैं ढूंढ रहा था, कई सारे तरह के लाइट्स अवेलेबल थे, काफ़ी सारे लोगों ने लगाया, मोशन सेंसर लाइट लगाया, PIR लगाया, उसके बाद कंटिन्यूअस स्विच बेस्ड लगाया। तो मैं कहीं ना कहीं मैं थोड़ा सा डाइसी था, मैं माइंड मेकअप कर रहा था कि you know कौन सा स्विच ज़्यादा बेटर सूट कर सकता है। उसमें मैंने मोशन सेंसर को भी कंसीडर किया, लेकिन उसमें एक डिसएडवांटेज भी देखा। तो किसी तरह का भी जब मोशन होगा तो ऑटोमेटिकली स्विच ऑन होगा, ये इरिटेटिंग हो सकता है लॉन्ग ड्राइव में, ओके। तो इसके लिए मैंने उसको कट कर दिया। दूसरा स्विच बेस्ड कि डिक्की ओपन करें, उसके बाद फिर एवरी टाइम स्विच को पहले लोकेट करें, स्विच है किधर, उसके बाद स्विच को दबाएंगे तब ऑन होगा। कई बार ऐसा होता है सामान बहुत ज़्यादा हैवी है तो स्विच छूट गया जलता हुआ तो बैटरी ड्रेन की शिकायत आ सकती है, या तो फिर अगर उसमें इंडिपेंडेंट अपना बैटरी है तो बैटरी डाउन हो जाएगा। तो ये एक इसका एक बहुत ही छोटा टाइनी सॉल्यूशन मैंने, मैंने मुझे अपने एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया था, वो मैंने देखा और उसके लिए मैंने सेम सेट ऑफ टूल्स मंगवाए हैं गाइज। तो आप देखेंगे ये एक लाइट है, राइट, एक बहुत ही पतला you know माचिस की डिबिया से भी हाफ पतला ये लाइट है। उसके अलावा एक छोटा सा एडाप्टर है, बिना एडाप्टर के भी इसको यूज किया जा सकता है। और हमारे फ्रेंड के रिव्यू के हिसाब से ये 15-20 दिन का इसका बैकअप है, you know normal use cases में। इसमें कुछ नहीं है, एक सेंसर लगा हुआ है, टच सेंसर, तो which is very good. You know जब तक आप पीछे जाकर के अपना डिक्की ओपन करेंगे, बूट ओपन करेंगे, उसके बाद क्या होगा, टर्न लाइट आपका ऑन होगा। टर्न लाइट में इतने हाई रिफ्लेक्शन होता है कि उसके वजह से आप थोड़ा बहुत आइडिया आपको लग जाएगा और उसके बाद सिंपली आपको टच करना है। तो गाइज इस ये सबसे पहले मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर है क्या आइटम, उसके बाद इसको लगाएंगे तो आप देखेंगे यही इसका कंटेंट है, राइट। तो इसमें एक एलईडी लाइट दिख रहा है, ये देखिए टच हुआ अभी के अभी और उसके बाद ये ऑटोमेटिकली ऑन हो गया। तो दिस इज़ फंक्शनल, ये प्रूव हो गया। नाउ टच किया, बंद हो गया। इसका जो थिननेस है ये आप देख सकते हैं कितना पतला है। अगर मैं उंगली से इसका दिखाऊं तो ये देखिए उंगली से पतला है। तो ये आप देखेंगे कितना पतला है और ये टच सेंसर इसके अंदर दिया हुआ है, विच इज़ वेरी गुड. इसके बैक साइड में देखेंगे तो एक पतला सा कैपेसिटर बैटरी दिया हुआ है, राइट। और इसके अंदर चार्जिंग पोर्ट भी है, माइक्रो यूएसबी का ये पोर्ट है जो कि चार्जिंग करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। बैटरी कितना रिलायबल है ये I am not sure, लेकिन लेकिन मेरे फ्रेंड ने इसको लगाया है और उनके हिसाब से 20 डेज़ ऑलमोस्ट ये चल जाता है। और उन्होंने काफ़ी लॉन्ग ड्राइव्स भी किया है, लेह लद्दाख का भी ड्राइविंग किया है एंड उस उसमें भी उनका रिव्यू है कि ये फॉल ऑफ नहीं होता, निकल के बाहर नहीं गिरता है। तो this is very useful accessory I found guys. और इसका जो बैटरी का अंदर देखेंगे गाइस, ये ट्रांसपेरेंट है तो आपके इंटीरियर को भी ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करता है, क्योंकि मैं इसके बारे में भी थोड़ा सा पिकी था कि इंटीरियर ख़राब ना हो, कुछ ज़्यादा बड़ा आइटम ना हो, बड़ा थोड़ा सा ऑड लगेगा। तो एक you know default जो लाइट रहते हैं उससे भी पतला ये लाइट आपको दिख पा रहा है। और इसका लॉन्गेविटी कितना है ये तो अब यूज़ करने के बाद ही मैं बता पाऊँगा। एंड इसके साथ साथ दूसरा जो आइटम मैंने लिया सेफ्टी साइड के लिए कि चार्जिंग करने के लिए हमें पावर बैंक ना लगाना पड़े या तो फिर निकाल के घर पे चार्ज ना करना पड़े, तो इस इसके लिए मैंने क्या किया, बैक सीट पे सिगरेट लाइटर का एडाप्टर दिया हुआ है, पोर्ट दिया हुआ है। तो उसके लिए मैंने एक बहुत ही टाइनी ये यूएसबी एडाप्टर लिया है और ये मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना प्यारा है। मैंने जब इसका बॉक्स ओपन करने के बाद देखा, मुझे खुद नहीं भरोसा हुआ कि तो गाइस ये देखिए, ये कितना छोटा सा पोर्ट है और इसमें you know power delivery भी है, यूएसबी 2.0 भी है, यूएसबी 3.0 है, तो दोनों पर्पज़ से मैं इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो अभी क्या है कि लास्ट जो है, लास्ट सीट, उसके पास you know USB charger नहीं दिया हुआ है, बट एडाप्टर का पॉइंट दिया हुआ है। अब इसके लगाने के बाद इससे हमारे दोनों पर्पस सॉल्व होंगे। ये जो लाइट है ओकेजनली ये भी चार्ज होगा, उसके साथ साथ अगर हमारा यूएसबी सी का मोबाइल फ़ोन है तो वो भी चार्ज कर सकते हैं यूएस, और इसमें यूएसबी 2.0 भी है, तो अगर माइक्रो यूएसबी है या कोई और इंटरफेस भी है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे बेस्ट थिंग इसमें जो मैंने देखा ना गाइस, वो ये है कितना छोटा है। अगर मैं अपने उंगली के साइज़ से कंपैरिजन करके दिखाऊं तो ये देखिए कितना आपको दिख रहा है, बिल्कुल ही छोटा टाइनी है और इतना ही लंबाई में ये जो लाइट है। तो गाइज़ ये जो छोटा सा लाइट है इसको आइए इसके अंदर इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। सो, पीछे का व्यू कितना प्यारा आ रहा है। सो, इसके लिए कुछ नहीं करेंगे, तो जो डबल साइडेड टेप है, डबल साइडेड टेप को लगा करके और यहाँ पे मैं चिपका दूंगा, बस इतना ही करना है। इंस्टॉलेशन के हिसाब से इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है गाइज। सो गाइज अगर इसको मैं डिसअसेंबल करूँ, इसको खोलूँ और इसके बाद दिखाता हूँ कि इसके अंदर की जो असेंबली है ये कितनी पतली है। अगर इसका पार्ट मैं निकाल लूँ और इसके अस्थि पंजर को मैं बाहर कर दूँ तो ये देखिए कितना स्लिम है guys, right. It is like GSM paper जो अपना होता है ए फोर साइज़ का, सात आठ पेपर को आप चिपका देंगे तो इतना ही आपको ये दिख रहा है, राइट। अब ये देखिए, ये कैपेसिटिव टच सेंसर है, तो जैसे ही आप इसके ऊपर जो you know fibre material है, फाइबर मटेरियल के ऊपर भी टच करते हैं तो ये सेंस कर लेता है और ये ऑन हो जाता है। सिर्फ इसमें इन्हांसमेंट एक चीज़ मैं ये देख सकता हूँ कि ये थोड़े देर में ऑटो ऑफ हो जानी चाहिए थी, ऐसा फीचर टाइम डिले वाले आने चाहिए थे, विच मे नॉट बी. तो वो मुझे टेस्ट करने के बाद पता चलेगा। तो सो गाइस, आप जैसा देख सकते हैं, अब मैंने इसको चिपका दिया है फ्लोर पे, और ये देख सकते हैं कि कितना टाइनी है, और इसको इस तरह से टच करेंगे ये ऑन हो गया, राइट। और चार्जिंग के लिए ये जो हमारा एडाप्टर है, इस एडाप्टर को राइट हैंड साइड में लगा देता हूँ। जैसे ये यहाँ पे दिया है, तो this is also very nice. ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने अडाप्टर लगा दिया। अडाप्टर कितना बाहर आता है ये आपको दिख पा रहा होगा, ये बिल्कुल माइनर है। सो, ये जो स्टिक किया हुआ है गाइस, बैक साइड से देखेंगे तो आपको आ, पता नहीं चलेगा, तो यहाँ से बिल्कुल ही विजिबल नहीं है कि इधर लाइट लगी हुई है। अब ये कितना स्ट्रॉन्ग इसका एडहेसिव है ये मैं आपको दिखाता हूँ, इसको खींच करके दिखाता हूँ दोबारा से। तो इसको ये रहा, आप खींचता हूँ, ये देखिए, तो ये काफ़ी टाइट पकड़ता है, राइट। सो गाइज, ये कॉमन प्रॉब्लम है जो आप सभी फेस कर रहे हैं। तो ये एक छोटा सा accessories मुझे लग, मुझे मिला और मैंने सोचा ये मैं आपसे शेयर करूँ। मुझे आशा आज का ये वीडियो आपके लिए कुछ ना कुछ यूज़फुल इन्फॉर्मेटिव हो सकता है। अगर आपको पसंद आया तो, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए डिटेल्स के साथ। Till then see you, take care, bye bye.